नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। बहुत कोशिशों के बाद बिहार में तीसरा एयरपोर्ट बना दरभंगा के रूप में, नहीं तो पटना और गया ही दो मात्र एयरपोर्ट थे। लेकिन कई ऐसे एयरपोर्ट हैं जो अभी भी जो है वो उद्धार की बाट जो रहे हैं, अभी भी सरकार की मेहरबानी की बाट जो रहे हैं, कंपनियों की मेहरबानी की बाट जो रहे हैं। और उसमें से ये है पूर्वी चंपारण का रक्सौल एयरपोर्ट। और आज इसी की चर्चा करेंगे और ग्राउंड रिपोर्ट दिखाएंगे कि पहले क्या दिखता था रक्सौल एयरपोर्ट और अब क्या स्थिति है यहाँ पर, और क्या यहाँ से संभव है उड़ान ऐसी मौजूदा स्थिति में जहाँ जो वीरान है, सुनसान है, सन्नाटा है। तो वहाँ पर Darbhanga Rocks की टीम पहुंची, हमारे सहयोगी अरशद खान पहुंचे और उन्होंने ये ग्राउंड रिपोर्ट हम तक पहुंचाई है। तो देखिएगा ज़रूर, इसमें आपको पता चलेगा कि पहले एयरपोर्ट कैसा था और अब कैसा दिखाई देता है।
नमस्कार, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है।
तो चलिए इस यात्रा पर आपको दिखाते हैं कि रक्सौल एयरपोर्ट की ग्राउंड रिपोर्ट क्या है और आपको देख करके रियली बहुत मायूसी होगी।
हम इस समय ग्राउंड ज़ीरो मौजूद हैं। आपको
देखिए ये एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का जो है लोगो दिखाई दे रहा है और स्थिति क्या है खुद अपनी आंखों से आप देखिए।
ये अंदाज़ा नहीं होगा कि ये कौन सा एयरपोर्ट है। जी, आपको ये जानकर आश्चर्य लग रहा होगा कि ये एयरपोर्ट है, लेकिन ये बिल्कुल एयरपोर्ट ही है। और ये जो इस जर्जर हालत में है, ये देखिए किस तरह से ये बद से बदतर बदहाली के हालात में, क्या कहेंगे इसको, ग्राउंड कहें या प्ले ग्राउंड कहें या खेत कहें या पता नहीं क्या कहें। आइए हम आपको ले चलते हैं, इसकी कुछ और जानकारी देते हैं, आपको अंदर ले चलते हैं। ये देखिए रोड पे गड्ढे ही गड्ढे बहुत ज़्यादा।
तो टूटी दरो दीवार और ये पगडंडियां जो हैं उबड़ खाबड़, ये मवेशी चराते हुए लोग, ये नज़र आ रहा है, साफ साफ पता चल रहा है कि यहाँ पर इस एयरपोर्ट का क्या काम लिया जा रहा है। ये चारागाह बन चुका है, खेती यहाँ होती है और किसानों के लिए अभी फ़िलहाल ये एयरपोर्ट काम आ रहा है।
अब देख सकते हैं इसकी बाउंड्री, इसकी बाउंड्री देखिए, मैं आपको इधर से दिखा रहा हूँ। जब एंट्री होंगे आप इमेजिन कीजिए कि आप एक एयरपोर्ट पे एंट्री हुए हैं, आपकी वेब चेकिंग वगैरह हो रही है। <laughs> और ये देखिए, यहाँ आने जाने में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, एयरपोर्ट है भी और नहीं भी, ना के बराबर है। ये बच्चे का प्लेग्राउंड है और इस समय हम समझिए कि ये रनवे पे चढ़ चुके हैं। ये रनवे है, आपको मैं दिखाता हूँ। मैं इस समय पूर्वी दिशा में हूँ, आ, मतलब एक छोर पे जहाँ से फ़्लाइट रनिंग करती है। और ये है रनवे, देखिए ये रनवे का पूर्वी दिशा है और ये रनवे पूरब से पश्चिम की तरफ जाती है। हम रनवे पे खड़े हैं। रनवे का सरफेस उतना मजबूत नहीं लग रहा है, ये सिर्फ मुझे लग रहा है ये ईंटों पे, ईंटों की बुनियाद पर है। ये देखिए, ये है रनवे, चारों तरफ खेती खेती हो रही है। वो सामने जो आपको दिख रहा है ये बाउंड्री वॉल है एयरपोर्ट का, एयरपोर्ट की बाउंड्री वॉल है यहाँ से वहाँ तक पूरी, वहाँ तक वो जो आप वाइट मकान देख रहे हैं वहाँ तक इसकी बाउंड्री वॉल है, इधर वो वाइट मकान तक और इधर आगे तक। ये एयरपोर्ट बिल्कुल बंद है, यहाँ खेती होती है एयरपोर्ट पे। ये पहला एयरपोर्ट है बिहार का, भारत का, जहाँ एयरपोर्ट पे खेती होती है। वो देखिए वो गेट है जहाँ से हमने एंट्री ली थी, सामने सामने गेट है। इस गेट से यहाँ से आप आर पार हो सकते हैं उस गेट तक जहाँ दीवार टूटी है। मैं इस समय रक्सौल एयरपोर्ट पे ग्राउंड ज़ीरो पे हूँ, जो कि एक गुमनामी के अंधेरे में डूब गया है। इसका कोई माए बाप नहीं है, कोई लेखा जोखा नहीं है। जी ये देखिए हम रनवे पे खड़े हैं इस समय। ये ईंट का रनवे है। पहले शायद ये अलकतरे का था, लेकिन अल अलकतरा बचा ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ ईंट बची है। जी आप सही सुन रहे हैं, इस समय मैं रक्सौल एयरपोर्ट पे हूँ। वो देखिए वो बाउंड्री वॉल है एयरपोर्ट की, वहाँ तक पूर्वी दिशा में मैं खड़ा हूँ और वो पश्चिम दिशा तक, यहाँ से शायद टेक ऑफ या लैंडिंग दोनों हो सकती है। ये देखिए ये है रक्सौल एयरपोर्ट, गुमनामी के अंधेरे में डूबा जा रहा है। न जाने कब इसका कोई पालनहार होगा।
तो ये स्थिति है रक्सौल की, उस रक्सौल की जहां जिसे उड़ान योजना में शामिल किया गया था, लेकिन कोई प्राइवेट कंपनी तैयार नहीं हुई, लिहाजा इसका जो है प्लान धरा का धरा रह गया। और यहाँ की स्थिति यह है कि रनवे नज़र तो आता है, लेकिन ये एक गली मोहल्ले की सड़क की तरह दिखाई देता है। ऐसे में सवाल यही है कि जहाँ पर बाइक ठीक से नहीं चल सकती वहाँ प्लेन कैसे लैंड होगा। और सबसे बड़ी चीज़ ये सामरिक दृष्टिकोण से बड़ा अहम है, ये पूर्वी चंपारण का मोतिहारी और बड़े पूर्वी और पश्चिमी चंपारण को इससे फ़ायदा हो सकता है, लेकिन इसका जो है अब तक इसका कोई प्लान तैयार नहीं किया गया है, कोई बड़ा प्लान तैयार नहीं हुआ है। सबसे बड़ी चीज़ यही है कि रक्सौल एयरपोर्ट को डेवलप नहीं किया गया और ये सरकारी उदासीनता के कारण या फिर जो इसके इसको रख रखाव के कारण ये स्थिति अभी बनी है कि यहाँ पर छोटा विमान भी लैंड नहीं कर सकता। और पहले यहाँ पर गेट भी दिखाई देती थी, लेकिन अब वो गेट भी गायब हो गई है। पहले यहाँ पर साइन बोर्ड दिखता था, वो भी गायब हो गया। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे, आप देखते हैं Darbhanga Rocks। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।